नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज के इस लेक्चर में हम लोग 2021-22 जो वित्तीय वर्ष है, इसमें जितना भी भारत में आर्थिक गतिविधियाँ हैं उसको कंपाइल करेंगे। लगभग छः महीने में जितने भी मुख्य आर्थिक घटनाक्रम यानी जो इकोनॉमिक करंट अफेयर्स रहा है उसको आज हम कवर करेंगे। आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए इस वीडियो को कम से कम दो से तीन बार अगर आप रिपीट करके देखेंगे तो आपको जो है डेटाज याद हो जाएंगे और बहुत ज़्यादा आपको डेटा रटने की ज़रूरत नहीं है। मैं मार्क करता चलूँगा। अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो अच्छी बात है, नहीं तो इस वीडियो की PDF आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में उसका लिंक प्रोवाइड कर दिया गया है। साथ में जो लोग टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े हुए हैं decodeexam के, उनको भी जो है वहाँ पर ये PDF फाइल मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, अंतर्राष्ट्रीय संस्था के द्वारा ये जारी की जाती है, आप जानते हैं। तो 12 अक्टूबर को आईएमएफ यानी अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक अपडेट 2021 जारी किया गया है और ये सबसे लेटेस्ट ट्रेंड है। अब इसके अनुसार जो है जो आपसे मुख्य रूप से पूछी जा सकती चीज़ें उसको आप नोट करते चलें। 2021 में अगर ग्लोबल इकोनॉमी की जो है डेवलपमेंट रेट है उसका जो अनुमान लगाया गया है विकास दर का वो 5.9% है। बाकी रीज़न वाइज यहाँ पर याद रखने की ज़रूरत नहीं कि एशिया का, यूरोप का किसका कितना है। ग्लोबल इकोनॉमी जो है 5.9% की दर से विकास करेगी और इसी रिपोर्ट में वर्ष 2020 में भारत की विकास दर को माइनस सात दशमलव तीन प्रतिशत आकलित किया गया है, क्योंकि ये दौर जो है पेंडेमिक का था, महामारी का था और उसी क्रम में जो है 2021 की जो है जो ग्रोथ रेट है इंडिया के लिए वो 9.5% और 2022 में जो है 8.5% रहने का रखने का अनुमान लगाया गया है। तो ये दो तीन डेटा जो है यहाँ पर आपसे पूछे जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, मौद्रिक नीति वक्तव्य यानी आरबीआई के द्वारा जो है जो फिस्कल पॉलिसी पर जो है अपडेट जारी किया जाता है वो लेटेस्ट वाला जो है 8 अक्टूबर 2021 को जारी किया गया है। और इस समय जो है गवर्नर कौन है, शक्तिकांत दास है। इनकी अध्यक्षता में मौद्रिक नीति समिति ने जो है ये मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट जारी किया गया है। अब इसमें जो है जितने भी रेट्स होते हैं उनको अपडेट किया जाता है। तो इसमें जो है जो एल एफ है, एल ए एफ है यानी चल निधि समायोजन सुविधा, इसके अंतर्गत रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट में कोई भी परिवर्तन नहीं किया गया है। तो रेपो रेट कितनी रह जाएगी, 4% रह जाएगी और रिवर्स रेपो रेट कितनी रह जाएगी, 3.5% रह जाएगी।
और इसके बाद जो है जो एमएसएफ है उसमें तथा बैंक दर जो है बैंक रेट चार दशमलव दो पाँच प्रतिशत पर, इसको भी कोई बदलाव इसमें नहीं किया गया है। जितना पहले था यानी पिछले क्वार्टर्स में जितना था उतना ही इसको रखा गया है। अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों के लिए यानी कॉमर्स कॉमर्शियल बैंक्स के लिए जो है एसएलआर का रेट 18 परसेंट पर ही यथावत रखा गया है, इसमें भी कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। और इसी तरह से जो है नगद आरक्षित अनुपात जो होता है सीआरआर जिसको हम कहते हैं कैश रिजर्व रेशियो, ये जो है चार प्रतिशत पर यथावत रखा गया है, यानी इसमें भी कोई बदलाव नहीं किया गया है। अब रिजर्व बैंक भी जो है भारत की आर्थिक वृद्धि के आंकड़े देता है, तो जो करंट फाइनेंशियल ईयर है यानी 21-22 है, उसके लिए जो है वास्तविक जीडीपी पर, पर यानी एक्चुअल जीडीपी में वृद्धि अनुमान दर जो है 9.5 प्रतिशत के पर बरकरार रखा है, यानी पहले भी यही अनुमान दिया गया था और अभी भी यही मेंटेन है। भारत का विदेशी मुद्रा भंडार, इस तरह के प्रश्न कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में। तो 21-22 की अगर बात करें वित्तीय वर्ष में 1 अक्टूबर 2021 तक कितना है, 60.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर से बढ़कर 637.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है। तो अपने आप में बहुत बड़ा उछाल आया है क्योंकि अब अर्थव्यवस्था जो है दोबारा पटरी पर लौटी है। चलिए अगला देखते हैं। अभी हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स यानी बागवानी फसलों के क्षेत्र व उत्पादन का 2021 का तीसरा अग्रिम अनुमान यानी थर्ड एडवांस एस्टिमेट जारी किया गया है। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं, सारी बागवानी फसलों के अलग-अलग उत्पादन के डेटा होते हैं, लेकिन हमको सभी में नहीं जाना है। टोटल जो बागवानी उत्पादन है यानी जो टोटल हॉर्टिकल्चर प्रोडक्शन है 2021 में, ये एक रिकॉर्ड के रूप में तीन सौ इकतीस दशमलव जीरो पाँच मिलियन टन होने का अनुमान है। बस ये वाला आपको याद रखना है। और ये पूछा जा सकता है कि लास्ट जो है उससे कितनी वृद्धि हुई, यानी लास्ट फाइनेंशियल ईयर 2019-20 से, तो इसमें वृद्धि हुई है 10.6 मिलियन टन की, जिसको हम प्रतिशत में याद रखेंगे 3.3 प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। और इसके अनुसार वर्ष 2021 में फलों का उत्पादन, हॉर्टिकल्चर में फल भी आते हैं, फल अलग कैटेगरी में रखे जाते हैं, इसी में सम्मिलित होते हैं। तो अगर केवल फ्रूट्स का उत्पादन देखें तो 103 मिलियन टन होने का अनुमान है, जबकि जो है ये 19-20 में जो है कितना था, 102.1 मिलियन टन था। तो थोड़ा सा इसमें जो है वृद्धि हुई है। वेजिटेबल्स यानी सब्जियों के उत्पादन में पिछले वर्ष का जो 188.3 मिलियन टन था उसकी तुलना में जो है ग्रोथ हुई है, सत्तानवे दशमलव दो मिलियन टन यानी लगभग चार दशमलव आठ प्रतिशत की वृद्धि हुई है। तो आपको मुख्य रूप से जो है ये याद रखना है और कितनी वृद्धि हुई है टोटल हॉर्टिकल्चर प्रोडक्ट में ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। दानदाताओं की जो है विश्व भर में एक जो है लिस्ट जारी की जाती है जिसका नाम है एडलविन हुरुन इंडिया फिलेंथ्रोपी यानी दानदाता लिस्ट 2021। तो ये 28 अक्टूबर 2021 को जारी की गई है। एडलगिव फाउंडेशन और हुरुन रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा देश भर के जितने भी परोपकारी हैं, दानदाता हैं, इनकी सूची प्रकाशित की गई है। इस सूची में देश के 100 सबसे दानी व्यक्तियों को शामिल किया गया है और इसमें टॉप पर कौन है, सबसे ज़्यादा बड़े भारत के दानदाता इस सूची में है विप्रो के संस्थापक अजीज प्रेमजी। तो मुख्य रूप से आपको पहले नंबर का ही याद रखना है, बाकी का बहुत ज़्यादा महत्व नहीं है। सेकंड पे है जो है शिव नाडर और उनकी परिवार जो कि एच सी एल कंपनी के जो है संस्थापक हैं और रिलायंस इंडस्ट्रीज के अध्यक्ष मुकेश अंबानी एवं फैमिली तीसरे स्थान पे है। तो मुख्य रूप से आपको ये याद रखना है कि इसमें लिस्ट में टॉप पर कौन है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Shifting gears digitalisation and services led development, ये एक रिपोर्ट है जो विश्व बैंक ने 7 अक्टूबर 2021 को जारी की है। इस रिपोर्ट में दक्षिण एशियाई देशों की अर्थव्यवस्था के विकास के संबंध में कुछ आंकड़े बताए गए हैं। तो आपके लिए क्या महत्वपूर्ण है? आपके लिए महत्वपूर्ण है कि इस रिपोर्ट में बताया गया है कि जो करंट फाइनेंशियल ईयर है, करंट फाइनेंशियल ईयर यानी 2021-22 में जो है भारत का जो है जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो कितने का अनुमान लगाया गया है इस रिपोर्ट में, 8.3%। जितनी भी संस्थाएं हैं वित्तीय, नेशनल, इंटरनेशनल, सभी जो है अपने अपने अनुमान जारी करती है। तो बेहतर ये होगा कि जब आप इसको नोट कर रहे हो तो एक अलग जगह नोट करें जहां पर सभी का जो है कंपैरेटिव आप याद रख सकते हैं। भारत के जो है जो जीडीपी है इसमें 21-22 की पहली तिमाही, पहली तिमाही कौन सी हो जाएगी, अप्रैल से जून वाली, इसमें तो 20.1% की वृद्धि दर्ज हुई है। और इस रिपोर्ट के अनुसार वित्तीय वर्ष 22-23 यानी नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर और उसके बाद भी 23-24 में भारत की वृद्धि दर कितनी रहेगी, 7.5 व 6.5% का अनुमान लगाया गया है। आगे बढ़ते हैं। I I F L wealth Hurun India rich list, इस ये कैसी लिस्ट है, इसमें जितने भी विश्व के जो है सबसे अमीर लोग हैं उनको जो है शामिल किया जाता है। तो 30 सितंबर 2021 को हुरुन इंडिया और आई I F L wealth ने संयुक्त रूप से भारतीय अमीरों की 10वीं सूची जारी की है। इसमें केवल इंडिया के जितने भी रिचेस्ट पर्सन हैं उन, उनको रखा गया है और इस सूची में उन्हीं अमीर लोगों को स्थान दिया गया है जिनकी संपत्ति 1000 करोड़ रुपए से ज़्यादा है। अब इसमें जो है आपको शीर्ष क्रम याद रखना है। तो इस सूची में रिलायंस इंडस्ट्रीज के मुकेश अंबानी एंड फैमिली को पहला स्थान मिला है। तो बस अगर आप इतना भी याद रखते हैं तो इतना सफिशियंट है।
दूसरे नंबर पे गौतम अडानी एंड फैमिली है, तीसरे नंबर पे शिव नडार एंड फैमिली है। आगे बढ़ते हैं। फोर्ब्स इंडिया रिच लिस्ट, ये जो है ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि ये ज़्यादा पॉपुलर है। तो फोर्ब्स की जो है कई सारी सूचियाँ जारी होती हैं, ये इंडिया के अमीरों की सूची है। तो ये 6 अक्टूबर को जो है प्रतिष्ठित पत्रिका जो फोर्ब्स है उस उसके द्वारा पब्लिश की गई है। इसका नाम है India's hundred richest people to twenty twenty one. इस रुचि इस सूची में जो है टॉप किसने किया है, सबसे ऊपर कौन आए हैं? मुकेश अंबानी। इनकी कितनी संपत्ति है ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो है बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। तो ये रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के मालिक हैं, अध्यक्ष हैं मुकेश अंबानी, ये इसमें टॉप पर हैं और लगातार 19वें वर्ष ये शीर्ष पर रहे हुए हैं। दूसरे नंबर पर गौतम अडानी हैं, तीसरे नंबर पर शिव नाडार हैं और इस सूची में केवल तीन महिलाएँ शामिल हैं। वो तीन महिलाओं में जो है जो टॉप पर है उतना याद कर लीजिए आप जो है सावित्री जिंदल महिलाओं की श्रेणी में प्रथम स्थान पे हैं, जबकि जो है ओवरऑल सूची में ये सातवें नंबर पे हैं। तो महिलाओं में चूंकि सावित्री जिंदल पहले नंबर पे हैं तो ये अलग से भी आपसे पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं। भारत को वर्ष 2070 तक net zero green house gas उत्सर्जन राष्ट्र बनाने का लक्ष्य रखा गया है। कौन किसने रखा है, इससे क्या रिलेटेड फैक्ट्स हैं जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। तो 2 अक्टूबर 2021 को ऊर्जा पर्यावरण एवं जल परिषद के द्वारा जारी एक स्वतंत्र अध्ययन के अनुसार भारत को net zero green house gas उत्सर्जन वाला राष्ट्र बनने के लिए वर्ष 2070 तक अपनी सौर क्षमता को 5630 गीगावाट बढ़ाना होगा, जो कि एक बहुत बड़ा लक्ष्य है। रिपोर्ट के अनुसार 2070 तक अगर net zero green house emission gas का लक्ष्य प्राप्त करना है तो बिजली उत्पादन में कोयले की खपत वर्ष 2040 से 2060 के बीच में निन्यानवे परसेंट तक कम करनी होगी, यानी बहुत ज़्यादा कम करनी होगी। इसके अलावा कच्चे तेल की खपत जो है नब्बे प्रतिशत तक खर्च करनी होगी इसी पीरियड में। 2070 तक जो है सभी जितनी भी हमारे यहाँ यात्री वाहन और कार बिकती हैं वो उसमें जो है चौरासी प्रतिशत जो है ऐसी कारें होनी चाहिए जो या तो इलेक्ट्रिक से चलती हो या बैटरी से चलती हो। तो इसके अलावा सभी वाहन 79 परसेंट बैटरी इलेक्ट्रिक तकनीक पर चलेंगे, बाकी हाइड्रोजन तकनीक पर चलेंगे। तो ये एक जो है बहुत दूर का जो है सोची हुई अध्ययन है कि अगर भारत को जो है कार्बन ग्रीन हाउस गैसेज का उत्सर्जन 2070 तक बिल्कुल जीरो कर देना है तो ये ये चीज़ें करनी पड़ेंगी। अब जो आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो ये है कि भारत के पास जो है उपलब्ध 100 गीगावाट अक्षय ऊर्जा क्षमता है आज की स्थिति में, जिसमें से सौर ऊर्जा क्षमता कितनी है, 40 गीगावाट है। भारत ने 2030 तक एक लक्ष्य रखा है। इस लक्ष्य को आप याद रखिए कि कुल अक्षय ऊर्जा क्षमता को 450 गीगावाट बढ़ाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है।
तो ये दो पॉइंट जो है इस पूरे जो है टॉपिक में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जो हम net zero green house emission के लिए पढ़ रहे हैं। और इसमें जो है ये वाला पॉइंट कि 2070 तक सौर ऊर्जा क्षमता को 5630 गीगावाट तक बढ़ाना होगा। आगे बढ़ते हैं। एडीबी, एडीबी का फुल फॉर्म क्या है? एशियन डेवलपमेंट बैंक या एशियाई विकास बैंक। इसके द्वारा जलवायु वित्त पोषण लक्ष्य में वृद्धि की गई है। तो ये जो है जो फाइनेंस करता है जलवायु को, जलवायु के जो है सुधार के लिए, उसमें जो है वृद्धि कर दी गई है। कितनी वृद्धि हुई है? तो एडीबी जो है विकासशील सदस्य देशों के लिए उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस से 2030 के दौरान जलवायु वित्त पोषण प्रदान करने के लक्ष्य को बढ़ाकर 100 बिलियन डॉलर करने की घोषणा की गई है। पहले ये कितनी थी? 80। बस आपको यही याद रखना है कि 80 से बढ़ाकर जो है एडीबी ने इसको 100 बिलियन डॉलर करने की घोषणा की है। और ये पीरियड कब है? दो हज़ार नौ उन्नीस से 2030 तक जो है ये फाइनेंस करेगा। आगे बढ़ते हैं। इंडिया एक्सपोर्ट पहल और इंडिया एक्सपोर्ट्स 2021 पोर्टल का शुभारंभ हुआ है। तो 29 सितंबर 2021 को एमएसएमई मंत्री जो हैं नारायण राणे ने नई दिल्ली में इंडिया एक्सपोर्ट पहल और India exports 2021 portal of India SME forum का वर्चुअल उद्घाटन किया। और इसका लक्ष्य क्या है कि एसएमएमई जो जो है सूक्ष्म लघु मझोले उद्योग हैं उनको बढ़ावा देना है। इसके प्रमुख उद्देश्यों में मौजूद टैरिफ लाइनों में अप्रयुक्त निर्यात क्षमता पर ध्यान केंद्रित करना और एसएमई का समर्थन करने के उद्देश्य से इसकी निर्यात संख्या में बढ़ोतरी तथा वर्ष 2022 में एसएमई निर्यात को 50% बढ़ाना है। तो ये वाला जो लास्ट में जो लाइन है कि वर्ष 2022 में एसएमई जो निर्यात है इसको 50% तक बढ़ाने का लक्ष्य इसमें रखा गया है। आगे बढ़ते हैं। डूइंग बिजनेस रिपोर्ट, ये आप जानते हैं कि जो है हर साल प्रकाशित होती थी, लेकिन जो है जो इसकी कंटिन्यूटी है, निरंतरता है, इसको जारी रखने पर एक निर्णय लिया गया है। वो निर्णय क्या है कि इसको बंद करने का निर्णय लिया है। किसने लिया है? तो सितंबर 2021 में विश्व बैंक ने नैतिक समीक्षा के उद्योग से डूइंग बिजनेस रिपोर्ट के प्रकाशन को बंद करने का निर्णय लिया है। क्योंकि तो ये जो निर्णय लिया गया है इसको बंद करने का, क्योंकि 2020 में 2018 में जितने भी आंकड़े जारी किए गए थे उसमें जो है डेटा यानी आंकड़ों में अनियमितताओं की यानी इरेगुलरिटीज़ की सूचना मिली थी। अब विश्व बैंक सदस्य देशों के व्यापार और निवेश के माहौल का आकलन करने के लिए एक नए दृष्टिकोण पर काम करेगा, यानी कोई नई तरह की रिपोर्ट अब पब्लिश की जाएगी।
आगे बढ़ते हैं। डीएफसी और यूएसएड का भारत में 55 मिलियन डॉलर का क्रेडिट गारंटी कार्यक्रम। तो इसमें जो है सबसे ज़रूरी क्या है कि आपको धनराशि पता होनी चाहिए कि ये जो क्रेडिट गारंटी कार्यक्रम है ये कितने कितने का है। तो आपको बस इतना याद रखना है कि डीएफसी यानी डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन और यूएसएड यानी United State Agency for International Development ने भारत में 55 मिलियन डॉलर यानी लगभग 400 करोड़ रुपए के क्रेडिट गारंटी कार्यक्रम की घोषणा की है। इस क्रेडिट गारंटी कार्यक्रम से होगा क्या? इसका उद्देश्य ये है कि किसान उत्पादक संगठनों, कृषि तकनीकी कंपनियों और कृषि क्षेत्र के लिए स्वच्छ ऊर्जा समाधान में लगी कंपनियों को ऋण समर्थन उपलब्ध करा के कोविड नाइन्टीन के आर्थिक प्रभावों को कम किया जाएगा। US International Development Finance Corporation, ये क्या है इसके बारे में जान लीजिए। ये विकास वित्त संस्थान और अमेरिका यानी यूएसए सरकार की एक एजेंसी है। United State Agency for International Development यानी यूएस एड्स क्या है? ये जो है संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए की एक स्वतंत्र एजेंसी है जो मुख्य रूप से नागरिक विदेशी सहायता यानी सिविलियन फॉरेन एड और विकास सहायता कार्यक्रमों में लिप्त रहती है। अगला देखते हैं हम पॉइंट, स्कूलों में राष्ट्रीय पीएम पोषण यानी प्रधानमंत्री पोषण योजना। तो 29 सितंबर 2021 को आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति के द्वारा पाँच और वर्षों के लिए स्कूलों में केंद्र द्वारा प्रायोजित राष्ट्रीय प्रधानमंत्री पोषण योजना में निरंतरता संशोधन सुधार को मंजूरी प्रदान कर दी गई है। तो पहला संशोधन क्या है? इस योजना का पुराना नाम जो है मिड डे मील के नाम से आप लोग जानते हैं, मध्याह्न भोजन के लिए राष्ट्रीय योजना कर दिया गया है, यानी मध्याह्न भोजन योजना था। इस योजना की अवधि जो है पाँच वर्ष होगी, यानी 2021-22 से बढ़ाकर इसको 21-22 से लेकर 2025-26 तक अब इसको स्वीकृत कर दिया गया है। इस योजना पर केंद्र सरकार पाँच वर्षों में चौवन हज़ार इकसठ दशमलव सात तीन करोड़ रुपए का व्यय करेगी। इस केंद्र प्रायोजित योजना के अंतर्गत सभी सरकारी सरकारी सहायता प्राप्त स्कूलों की पहली से आठवीं क्लास तक के सभी पढ़ने वाले स्कूली बच्चे इसमें आएंगे और योजना अंतर्गत देश भर में लगभग ग्यारह दशमलव दो जीरो लाख स्कूलों में पढ़ने वाले लगभग ग्यारह दशमलव आठ जीरो करोड़ बच्चे इससे लाभान्वित होंगे। आगे बढ़ते हैं। अंकटाड व्यापार और विकास रिपोर्ट 2021, तो ये है U N C T A D यानी अंकटाड के द्वारा ये जारी की गई है।
2021 में भारतीय अर्थव्यवस्था के 7.2 प्रतिशत के दर से बढ़ने की उम्मीद जताई गई है। तो इसको भी आप नोट कर सकते हैं अलग से। लेकिन अगले साल आर्थिक विकास दर जो है कम हो जाएगी, कितनी हो जाएगी? 6.7 प्रतिशत के रूप पर गिर सकती है। तो ये 6.7 परसेंट कब होगी? 2022 के लिए अनुमान है। इसके बावजूद भी भारत अगले वर्ष यानी 2022 में दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ती प्रमुख अर्थव्यवस्था बना रहेगा। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखिएगा, दुनिया में सबसे तेज़ी से बढ़ती प्रमुख अर्थव्यवस्था यानी ग्रोथ रेट के मामले में, ना कि टोटल ग्रोथ के मामले में। 2021 में वैश्विक विकास दर यानी ग्लोबल जो डेवलपमेंट है पूरे विश्व का, वो 5.3 परसेंट रहने का इस रिपोर्ट में अनुमान लगाया गया है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, 200 अरब डॉलर के बाजार पूंजीकरण आंकड़े को पार करने वाली भारत की पहली टेक कंपनी यानी टेक्नोलॉजी कंपनी कौन सी बन गई है? वो है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज। बस आपको इतना ही याद रखना है, इतना पर्याप्त है। और ठीक एक वर्ष पूर्व इस लक्ष्य को पार किया था किसने? रिलायंस इंडस्ट्रीज, जो कि इस तरह की पहली कंपनी थी। आगे बढ़ते हैं, मुख्य खरीफ फसलों के उत्पादन का प्रथम अग्रिम अनुमान 2021-22 का अभी हाल ही में जारी किया गया है। कब? 21 सितंबर 2021 को। तो इसमें जो है प्रथम अग्रिम अनुमान जो केवल खरीफ फसलों के लिए है, देश में कुल खाद्यान्न उत्पादन जो है रिकॉर्ड होगा एक, कितना होगा? एक सौ पचास दशमलव पाँच जो पाँच जीरो मिलियन टन। बस आपको याद रखना है। लेकिन ये जरूर ध्यान रखिएगा, ये केवल खरीफ के आधार पर है। और ये जो खरीफ उत्पादन का जो ये अनुमान है रिसेंट, ये पाँच वर्षों में के औसत खाद्यान्न उत्पादन की तुलना में बारह दशमलव सात एक मिलियन टन अधिक है। तो आपको बस इतनी ये डाटा याद रखना आवश्यक है। नेक्स्ट देखते हैं, भारत का पहला स्वदेशी उच्च राख कोयला गैसीकरण आधारित मेथनॉल उत्पादन संयंत्र, इसका उद्घाटन किया गया हाल ही में। ये कहाँ पर है, किसने बनाया है? तो 8 सितंबर 2021 को हैदराबाद स्थित BHEL अनुसंधान एवं विकास केंद्र में भारत के पहले स्वदेशी उच्च राख कोयला गैसीकरण आधारित मेथनॉल उत्पादन संयंत्र का उद्घाटन किया गया है। इस केंद्र ने वर्ष 2016 में नीति आयोग की सहायता से दशमलव दो पाँच टन प्रतिदिन मेथनॉल का उत्पादन करने हेतु भारतीय उच्च राख कोयला, जिसे कोयले में राख की मात्रा अधिक होती है उसे उच्च राख कोयला कहते हैं, इसके गैसीकरण पर कार्य करना शुरू किया था।
इस उत्पादित कच्चे मेथनॉल की मेथनॉल शुद्धता कितनी है? अट्ठानवे से निन्यानवे दशमलव पाँच प्रतिशत के बीच में है। मेथनॉल का उपयोग आप जानते हैं मोटर ईंधन के रूप में जहाज़ के इंजनों को बिजली देने और पूरे विश्व में स्वच्छ ऊर्जा उत्पादन करने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग डी मिथाइल ईथर उत्पन्न करने के लिए भी किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। अप्रैल से जून के दौरान एफडीआई बढ़कर कितनी हो गई है? सत्रह दशमलव पाँच सात अरब अमेरिकी डॉलर। तो हाल ही में भारत में वित्त वर्ष 21-22 के पहले तीन महीने के दौरान कुल एफडीआई प्रवाह बाईस दशमलव पाँच तीन बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है, जो कि पिछले वर्ष की समान अवधि यानी इसी पीरियड में कितना था? ग्यारह दशमलव आठ चार बिलियन था। तो आप देख सकते हैं लगभग लगभग ये दुगना हो गया है। एफडीआई एफडीआई इक्विटी प्रवाह जो है 21-22 के पहले तीन महीनों में जो सत्रह दशमलव पाँच सात बिलियन अमेरिकी डॉलर हो गया है और ये इसी अवधि में एक साल पहले छः दशमलव पाँच छः बिलियन अमेरिकी डॉलर था। तो इस तरह से जो है ये एक सौ अड़सठ प्रतिशत की यहाँ पर वृद्धि हुई है। आपको मुख्य रूप से ये डेटा याद रखना है जो आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से आवश्यक है। बाकी जो है किस क्षेत्र का जो है एफडीआई में सबसे ज़्यादा वेटेज है, थोड़ा सा इस पर नज़र डाल लेते हैं। तो ऑटोमोबाइल उद्योग जो है इसका कुल एफडीआई इक्विटी के प्रवाह में 27 प्रतिशत की हिस्सेदारी है, ये नंबर वन पे है। एफडीआई इक्विटी में दूसरे नंबर पे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर है सत्रह प्रतिशत, तीसरे नंबर पे सर्विस सेक्टर है ग्यारह परसेंट। और इसके अतिरिक्त कर्नाटक अप्रैल से जून 2021 के दौरान 48 परसेंट एफ डी आई इक्विटी प्रवाह की हिस्सेदारी के साथ शीर्ष प्राप्तकर्ता राज्य भी है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जो इतना रिकॉर्ड एफडीआई इक्विटी आया है इंडिया में, उसमें सबसे ज़्यादा किस राज्य ने रिसीव किया है या सबसे ज़्यादा निवेश किस राज्य में आया है, तो वो है कर्नाटक। कर्नाटक के बाद महाराष्ट्र दूसरे नंबर पे है और दिल्ली तीसरे नंबर पर है। आगे बढ़ते हैं, एग्जिम बैंक के द्वारा एएफसी को 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया गया है। तो 31 अगस्त 2021 को the export import bank of India, जिसको हम शॉर्ट में एग्जिम बैंक कहते हैं, इसने अफ्रीकी वित्त निगम को भारत सरकार की ओर से अफ्रीकी महाद्वीप में अर्थव्यवस्था के पुनरुद्धार के लिए आवश्यक महत्वपूर्ण बुनियादी ढांचे के विकास हेतु 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर का ऋण दिया है। बस इतना ही आपको याद रखना है। पूछा जा सकता है तो आपसे राशि पूछी जा सकती है कि कितना ऋण दिया गया है एग्जिम बैंक के द्वारा, 100 मिलियन अमेरिकी डॉलर। इस सॉफ्ट लोन की अवधि 10 वर्ष की, यानी 10 वर्ष में इसका रीपेमेंट होना है। आगे बढ़ते हैं। रबी फसलों के लिए भी न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी अभी हाल ही में जारी की गई है। तो 8 सितंबर 2021 को जो है ये एक बार क्वेश्चन भी आ चुका है कि कौन जो है ये स्वीकृति देता है। तो आर्थिक मामलों की जो मंत्रिमंडलीय समिति होती है, इसने जो है जो बुआई सीजन है 2022-23 के संबंध में रबी मूल्यों के न्यूनतम समर्थन मूल्य को बढ़ाने की मंजूरी दी है। इसमें मुख्य रूप से जो है गेहूं का जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है वो 2015 रुपये प्रति क्विंटल किया गया है और आर एस एम 2021-22 के लिए गेहूं का न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये क्विंटल था, यानी जो है इससे बढ़ाकर 2015 कर दिया गया है। इसी तरह से मसूर की दाल और कैनोला यानी रेपसीड तथा सरसों में उच्चतम संपूर्ण बढ़ोतरी प्रत्येक के लिए चार सौ रुपये प्रति क्विंटल की बढ़ोतरी करने की सिफारिश की गई है और चने में जो है एक सौ तीस रुपये प्रति क्विंटल को इसको रखा गया है बढ़ोतरी को। आगे बढ़ते हैं। वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2021, तो ये अगस्त में जारी किया गया है। अमेरिकी वाणिज्यिक रिटेल रियल एस्टेट सेवा फार्म कुशमैन एंड वेकफील्ड द्वारा इसको जारी किया गया है। ये सूचकांक यूरोप, अमेरिका और एशिया प्रशांत के सैंतालीस देशों में वैश्विक विनिर्माण यानी ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग के लिए सबसे फायदेमंद फायदेमंद स्थानों का आकलन करता है। तो रैंकिंग का जो निर्धारण होता है उसके लिए चार प्रमुख मापदंड अपनाए जाते हैं, जिसको याद रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इस सूचकांक के बेसलाइन सिनेरियो रैंकिंग में चीन को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है। इसके बाद भारत को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है, जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है। और पिछले वर्ष भारत किस किस पोजीशन पे था? तीसरे स्थान पर था। और इसी सूची में यूएसए को जो है तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। आगे बढ़ते हैं। प्राथमिक शहरी सहकारी बैंकों से संबंधित विशेषज्ञ समिति की रिपोर्ट आ गई है। तो रिपोर्ट से बहुत ज़्यादा हमारा संबंध नहीं है, आपको ये पता होना चाहिए ये समिति कब गठित की गई और इसमें कौन-कौन है। तो 23 अगस्त 2021 को रिपोर्ट ये आ चुकी है। 15 फरवरी 2021 को आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर की अध्यक्षता में समिति का गठन हुआ था। विशेषज्ञ समिति के मुद्दों की जांच करने और बैंकिंग विनियमन अधिनियम 1949 में किए गए संशोधनों का लाभ उठाते हुए क्षेत्र को मजबूत करने के लिए एक रूपरेखा प्रदान करने के लिए आवश्यकता थी।
आगे बढ़ते हैं, वैकल्पिक निवेश कोष जिसका नाम है उभरते सितारे फंड, ये उत्तर प्रदेश से भी संबंधित है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है। तो 21 अगस्त 2021 को केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने छोटी एवं मध्यम आकार की निर्यातोन्मुखी कंपनियों के लिए 250 करोड़ रुपए के वैकल्पिक निवेश कोष को मंजूरी दी है और ये कोष का नाम रखा गया है उभरते सितारे फंड। इसका उद्देश्य क्या है? निर्यात उन्मुख एमएसएमई को ऋण और इक्विटी फंडिंग प्रदान की जाएगी, साथ साथ उन्हें अपने व्यवसायों को अधिक प्रतिस्पर्धी बनाने के लिए आवश्यक तकनीकी सहायता भी दी जाएगी। इस फंड को सिडबी और एग्जिम बैंक ऑफ इंडिया द्वारा प्रायोजित किया जाएगा। ये पॉइंट जो है आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। वित्त मंत्री के अनुसार यह योजना उत्तर प्रदेश में सफल होगी क्योंकि राज्य में एसएमई की संख्या सबसे अधिक है। यानी ये भी आप नोट कर सकते हैं कि उत्तर प्रदेश में भारत में सबसे ज़्यादा जो है एमएसएमई इकाइयाँ हैं और उभरते सितारे फंड से उत्तर प्रदेश के प्रत्येक जिले को लाभ होगा। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट पर। एक और जो है रिच सूची है, इसका नाम है हुरून ग्लोबल 500, विश्व की सबसे मूल्यवान कंपनियों की सूची 2021 की रिसेंट सूची जारी की गई है। इस सूची के अनुसार एप्पल विश्व की सबसे मूल्यवान कंपनी है। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट जो है इस का है यही है कि एप्पल को आपको याद रखना है कि सबसे ज़्यादा जो है मूल्यवान कंपनी है। इसके बाद जो है माइक्रोसॉफ्ट है, फिर अमेज़ॉन है तीसरे नंबर पे, उसके बाद जो है चौथे नंबर पे अल्फ़ाबेट है, उसके बाद फेसबुक है। तो इतनी लंबी सूची ज़रूरत नहीं है, अगर आप पहला दूसरा तीसरा भी याद रखें तो इतना पर्याप्त है। इस सूची में भारत की 12 कंपनियों को शामिल किया गया था और अगर भारतीय कंपनियों के लिहाज से देखें तो भारत की इस सूची में सबसे मूल्यवान कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज़। ये सूची में ये दो स्थान नीचे गिरकर सत्तावनवें स्थान पर रही, यानी पहले जो है पचपनवें स्थान पे थी, उसके बाद ये फिफ्टी सेवेंथ पोजीशन पे आ गई, दो जो है पॉइंट ये नीचे इसका आ गया है। सूची में जो है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज यानी टीसीएस जो है देश की दूसरी सबसे मूल्यवान कंपनी आकी गई और उसके बाद जो है एचडीएफसी बैंक लिमिटेड तीसरी है। आगे बढ़ते हैं, वित्तीय समावेशन सूचकांक की शुरुआत। अभी ये सूचकांक जारी नहीं हुआ है, इसकी शुरुआत की जाएगी, इसकी औपचारिक रूप से घोषणा की गई है। तो भारतीय रिजर्व बैंक ने जो है देश भर में वित्तीय समावेशन की मात्रा को मापने के लिए इस सूचकांक को शुरू करने का फैसला किया गया है। इस सूचकांक को सरकार और संबंधित क्षेत्र के विनियामकों यानी रेगुलेटर्स के परामर्श से बनाया गया है, जिसमें बैंकिंग, निवेश, बीमा, डाक के साथ साथ पेंशन क्षेत्र के विवरण को भी शामिल किया गया है।
ये सूचकांक सेवाओं तक पहुंच, उपलब्धता एवं उपयोग, सेवाओं की गुणवत्ता में आसानी के लिए अनुक्रियाशील है, जिसमें सभी सत्तानवे संकेतक यानी इंडिकेटर्स शामिल हैं। सूचकांक को वार्षिक आधार पर प्रतिवर्ष जुलाई में प्रकाशित किया जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय पोषक अनाज वर्ष, तो भारत की पहल पर जो है ये वर्ष जो है शुरू किया गया है। 17 अगस्त 2021 को जो है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा एक प्रेस रिलीज जारी की गई, उसके में बताया गया कि वर्ष 2023 में भारत की अगुवाई में विश्व भर में अंतर्राष्ट्रीय पोषक अनाज वर्ष मनाया जाएगा। इस वर्ष को मनाए जाने का उद्देश्य खाद्य सुरक्षा व पोषण के लिए पोषण अनाज के बारे में योगदा-, योगदान व जागरूकता बढ़ाना है। अब थोड़ी इसकी हिस्ट्री जान लेते हैं। इसकी घोषणा के लिए भारत वर्ष 2018 में संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन यानी एफएओ को उसने पत्र भेजा था, रिक्वेस्ट की थी। इसके बाद एफएओ की जो है समिति के द्वारा, कृषि समिति जो होती है उसके द्वारा इसको स्वीकार किया गया और एफएओ के इकतालीसवें सत्र में प्रस्ताव का समर्थन किए जाने के बाद जो है इसको एक अंतर्राष्ट्रीय वर्ष के लिए के रूप में मान्यता दे दी गई है। आगे बढ़ते हैं। ई फसल सर्वेक्षण पहल, ये किसी एक राज्य से संबंधित है, तो बस आपको ये याद रखना है कि ये, ये जो है पहली बार किस राज्य ने शुरू किया है। तो 13 अगस्त 2021 को महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने ई फसल सर्वेक्षण पहल यानी ई क्रॉप सर्वे इनिशिएटिव की शुरुआत की और ये जो है पहल 15 अगस्त 2021 से प्रभावी हो चुकी है। बाकी इसको अभी शुरुआत में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में चलाया जाएगा। तो कुल मिला के आपको याद रखना है कि ये किस राज्य का उपक्रम है या किस राज्य की पहल है, महाराष्ट्र का है। नेक्स्ट देखते हैं, भारत की कुल संस्थापित अक्षय ऊर्जा क्षमता कितनी है। इसके बारे में जो है रैंकिंग जो है पूछी जा सकती है, बहुत महत्वपूर्ण है। तो 12 अगस्त 2021 को 100 गीगावाट की कुल संस्थापित क्षमता जो अक्षय ऊर्जा की है, इसकी महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल करके भारत इस संदर्भ में विश्व में चौथे स्थान पर पहुंच गया है। यही सबसे महत्वपूर्ण है जो आपसे पूछा जा सकता है। एक तो कुल जो है अक्षय ऊर्जा की संस्थापित क्षमता कितनी है, 100 गीगावाट है, ये याद होना चाहिए, और विश्व में ये चौथे स्थान पे है। और भारत में संस्थापित सौर ऊर्जा क्षमता अगर आपसे पूछ ली जाए जो इसी के अंदर आती है, तो उस मामले में भारत पाँचवें नंबर पे है और पवन ऊर्जा की संस्थापित क्षमता के मामले में चौथे स्थान पे है। भारत ने अक्षय ऊर्जा के क्षेत्र में अपने लिए महत्वाकांक्षी लक्ष्य रखा है। 2022 तक 175 गीगावाट और 2030 तक 450 गीगावाट का लक्ष्य निर्धारित किया है।
चलिए अगला देखते हैं, देश में स्वर्ण अयस्क के भंडार की स्थिति। तो ये स्वर्ण अयस्क है, ये ये जो है जो एक अप्रैल 2015 तक के आंकड़ों के आधार पर जो है अनुमान किया गया है, लेकिन ये अनुमान बहुत रिसेंटली अभी जारी किया गया है। तो इसके अनुसार जो है स्वर्ण अयस्क जो प्राइमरी होता है उसका कुल भंडार देश में 501.83 मिलियन टन अनुमानित है। इसमें से 17.22 मिलियन टन स्वर्ण अयस्क को रिजर्व कैटेगरी में तथा चार सौ चौरासी दशमलव छः एक मिलियन टन स्वर्ण अयस्क को रिसोर्स कैटेगरी में रखा गया है। अब सबसे बड़ा जो है जो स्वर्ण अयस्क का प्राइमरी का जो भंडार है वो कहाँ पर जो है अनुमानित किया गया है? बिहार में। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपसे स्वर्ण का भंडार अगर पूछा जाता है तो वो कर्नाटक ही है, उत्पादक भी कर्नाटक है। यहाँ पर जो है बात हो रही है स्वर्ण अयस्क प्राइमरी की, जिसके मामले में ये अनुमान लगाया गया है कि बिहार टॉप पर है और यहाँ पर जो है भारत के कुल स्वर्ण भंडार का, अयस्क भंडार का जो प्राइमरी है वो 40% है। इसके पश्चात जो है इसी में राजस्थान आ जाएगा, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश, झारखंड तथा स्वर्ण धातु के भंडार का अगर बात करें जो आपसे EXAM में पूछा जाता है तो उसमें पहले नंबर पे है कर्नाटक, दूसरे नंबर पे राजस्थान, तीसरे नंबर पे आंध्र प्रदेश और उत्पादन में भी कर्नाटक ही सबसे टॉप पर है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रमंडल देशों की व्यापार समीक्षा 2021 जारी की गई है, जिसका नाम है कॉमनवेल्थ ट्रेड रिव्यू 2021। अब इसमें जो है एक थीम रखी गई है, ये थीम महत्वपूर्ण है, energising Commonwealth trade in a digital world path to recovery post Covid. ये इसका जो है पूरा सेंट्रल थीम है या विषय इसको मान लीजिए। इस रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2020 के दौरान राष्ट्रमंडल देशों को लगभग 345 बिलियन अमेरिकी डॉलर के व्यापार घाटे का नुकसान का आकलन किया गया है, जिसमें इंट्रा कॉमनवेल्थ ट्रेड के रूप में 60 बिलियन डॉलर का नुकसान शामिल है। तो अगर पूछा जा सकता है तो आपसे बस इतना ही इसमें पूछा जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन। राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन का शुभारंभ जो है 23 अगस्त 2021 को केंद्रीय वित्त एवं कारपोरेट कार्य मंत्री निर्मला सीतारमण के द्वारा किया गया और ये केंद्रीय मंत्रालयों और सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों की परिसंपत्ति की मुद्रीकरण पाइपलाइन है, एक तरह का डिस इन्वेस्टमेंट प्लान है। ये पाइपलाइन नीति आयोग द्वारा अवसंरचना से संबंधित मंत्रालयों के परामर्श से विकसित की गई है, जो कि केंद्रीय बजट बीस सॉरी इक्कीस बाईस के तहत परिसंपत्ति मुद्रीकरण के अधिदेश पर आधारित है।
राष्ट्रीय मुद्रीकरण पाइपलाइन के तहत वित्तीय वर्ष 2022 से वित्तीय वर्ष 2025 तक चार वर्ष की अवधि में केंद्र सरकार की मुख्य परिसंपत्तियों के माध्यम से छः लाख करोड़ रुपए की कुल मुद्रीकरण क्षमता का अनुमान लगाया गया है। आगे बढ़ते हैं। संशोधित गोल्डन राइस को व्यावसायिक उत्पादन के लिए मंजूरी देने वाला विश्व का पहला देश कौन बन गया है? बस आपको यही याद रखना है, फिलीपींस। फिलीपींस ने अनुवांशिक रूप से संशोधित यानी जेनेटिकली मॉडिफाइड गोल्डन राइस के व्यावसायिक उत्पादन को मंजूरी दे दी है। और इससे क्या होगा, वहाँ पर कुपोषण की समस्या दूर हो सकेगी। जो देश इसको अपनाएंगे वहाँ पर भी जो है कुपोषण की समस्या दूर हो जाएगी। विटामिन ए यानी बीटा कैरोटीन से भरपूर होने के कारण ये चावल अंधेपन जैसे रोगों के बचाव के लिए भी उपयोगी है। आगे बढ़ते हैं। भारत में नवीकरणीय एकीकरण 2021 पर रिपोर्ट जारी की गई है। ये नवीकरणीय ऊर्जा के बारे में है। तो 22 जुलाई 2021 को नीति आयोग और अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी ने भारत में नवीकरणीय का एकीकरण 2021 यानी renewables integration in India 2021 report जारी की गई है। ये रिपोर्ट तीन राज्यों महाराष्ट्र, कर्नाटका और गुजरात की सरकारों के साथ इन नवीकरणीय समृद्ध राज्यों के सामने अक्षय ऊर्जा की तरफ से बढ़ने की दिशा में आई विशेष चुनौतियों को समझने के लिए आयोजित कार्यशालाओं से मिले परिणामों के आधार पर है। और इसमें जो मुख्य बात जो आपसे पूछी जा सकती है वो ये है कि भारत की बिजली प्रणाली नवीकरणीय ऊर्जा को कुशलतापूर्वक एकीकृत कर सकती है कब तक? 2022 तक अगर देखा जाएगा तो 175 गीगावाट और 2030 तक देखा जाएगा तो 450 गीगावाट। ये वही लक्ष्य हैं जो अभी हमने पीछे पढ़े हैं। आगे बढ़ते हैं। OECD एम्प्लॉयमेंट आउटलुक 2021। तो OECD क्या है? आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन। इसके द्वारा जो है OECD एम्प्लॉयमेंट आउटलुक 2021 नामक रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट का शीर्षक क्या रखा गया है? A once in a lifetime opportunity to build a better world of work. इस रिपोर्ट के अनुसार 2019 की तुलना में 2020 में जो OECD के सदस्य देश हैं इसमें लगभग 22 मिलियन रोजगारों की कमी आई है। आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन यानी organisation for economic cooperation and development, जो OECD का जो है एब्रीवेशन है, इसकी स्थापना 30 सितंबर 1961 को की गई थी और इसका मुख्यालय कहाँ पे? पेरिस, फ्रांस में है। तो ये भी पूछा जा सकता है, जीके से रिलेटेड है।
आगे बढ़ते हैं, भालिया गेहूँ का निर्यात। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि ये भालिया गेहूँ क्या है। भालिया गेहूँ जो है एक जीआई टैग प्राप्त जो है गेहूँ की वैरायटी है, जो कहाँ के लिए जिसको जीआई टैग मिला है, गुजरात के लिए। और इसके पहली खेप जो है गुजरात से केन्या और श्रीलंका को निर्यात की गई है। इस गेहूं में प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है और ये स्वाद में मीठा होता है। भालिया मुख्य रूप से गुजरात के भाल क्षेत्र में पैदा होता है। गेहूं की इस विशिष्ट किस्म की विशेषता यह है कि इसे बारिश के मौसम में बिना सिंचाई के भी उगाया जा सकता है। गेहूं की भालिया किस्म को जुलाई 2011 में जीआई टैग मिला था, जीआई सर्टिफिकेशन प्राप्त हुआ था। आगे बढ़ते हैं, ब्रांड फाइनेंस द्वारा 50 होटलों की सूची जारी की गई है। तो जून 2021 में ब्रांड फाइनेंस के द्वारा 50 सबसे मूल्यवान और मजबूत होटल ब्रांडों पर होटल 50 नाम से एक रिपोर्ट जारी की गई है। इस रिपोर्ट के अनुसार 22.8 विश्व के शीर्ष होटल ब्रांडों को 22.8 मिलियन बिलियन 50 मूल्यवान डॉलर का नुकसान हुआ है। कब? कोविड के पैंडेमिक के दौरान। कोविड महामारी के फलस्वरूप विश्व के शीर्ष 50 मूल्यवान होटल ब्रांड्स की कुल मूल्य में लगभग 33% तक गिरावट आई है। और इसमें जो पूछा जा सकता है कि इस रिपोर्ट के अनुसार होटल हिल्टन जो है, जो यूएसए का है, विश्व के सबसे मूल्यवान होटल का खिताब इसने बरकरार रखा है। और इस रिपोर्ट के अनुसार होटल हयात शीर्ष 10 होटल्स जो हैं इसमें सबसे तेज़ी से वृद्धि करने वाला ब्रांड है। और इस सूची में होटल हिल्टन के बाद जो है होटल हयात की रैंकिंग क्या है, सेकेंड है। और भारत की अगर बात करें तो इस रिपोर्ट के अनुसार भारतीय होटल ब्रांड ताज को, को विश्व के सबसे मजबूत होटल ब्रांड्स के रूप में दर्ज किया गया। तो अलग-अलग कैटेगरीज हैं, उसमें अलग-अलग नाम हैं, आप याद रख सकते हैं इसको। आगे बढ़ते हैं, भारत को 41 मिलियन डॉलर की अतिरिक्त कोविड 19 सहायता की घोषणा किसके द्वारा की गई है? United State Agency for International Development यानी यूएसएड ने की है। बस आपको राशि याद रखनी है, इकतालीस मिलियन डॉलर की सहायता की घोषणा की गई है। आगे बढ़ते हैं, अनंतिम कोयला सांख्यिकी 2020-21 मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, मैं पहले भी आपको पढ़ा चुका हूँ। तो 29 जून को ये जारी की गई है। इसमें मुख्यतः पिछले वित्तीय वर्ष यानी 2021 में कोयला और लिग्नाइट के क्षेत्र में प्रदर्शन की अनंतिम यानी इंतरिम रिपोर्ट है। इसमें 2021 में भारत का कोयला उत्पादन दो दशमलव जीरो दो परसेंट घट कर कितना है, सीधे सीधे जो है यही पूछा जा सकता है आपसे, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, सात सौ सोलह दशमलव जीरो आठ चार मिलियन टन रह गया है। और ये 19-20 में कितना था, सात सौ तीस दशमलव आठ सात चार मिलियन टन था।
उत्पादकों की बात करें तो छत्तीसगढ़ ने सर्वाधिक एक सौ अट्ठावन दशमलव चार जीरो नौ मिलियन टन यानी कुल उत्पादन का बाईस दशमलव एक दो percent coking plus non coking कोयला का उत्पादन किया है, यानी कोयला उत्पादन में छत्तीसगढ़ नंबर वन पे रहा है बीस इक्कीस में। इसी दौरान यानी बीस इक्कीस में कोयला उत्पादन में उड़ीसा, मध्य प्रदेश और झारखंड क्रमशः दूसरे, तीसरे और चौथे स्थान पर रहे। तो कोयला उत्पादन के लिए बार बार उत्पादकों का डेटा पूछा जाता है, जिसको आप ध्यान रखिएगा। बीस इक्कीस में झारखंड जो है चौवालीस दशमलव तीन आठ सात मिलियन टन के साथ कोकिंग कोल का शीर्ष उत्पादक था। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये केवल कोकिंग को कोकिंग कोल की बात हो रही है, यहाँ पर टोटल कोयले की बात नहीं हो रही है। वहीं पर छत्तीसगढ़ जो है गैर कोकिंग कोल में जो है शीर्ष उत्पादक था। तो इसको आप अलग अलग कैटेगरी में जरूर लिख लीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, एक तिमाही में अब तक का सबसे अधिक निर्यात का एक रिकॉर्ड बना है। तो भारत ने वित्त वर्ष 21-22 की पहली तिमाही यानी अप्रैल से जून के दौरान पंचानवे बिलियन डॉलर का अब तक का सबसे बड़ा निर्यात दर्ज किया है। ये वित्त वर्ष 20-21 की पहली तिमाही के निर्यात से पचासी प्रतिशत अधिक था, यानी सेम पीरियड में अगर देखा जाए उसी क्वार्टर में तो ये पचासी परसेंट जो है अगले साल यानी 21-22 में ज़्यादा था और वित्त वर्ष 19-20 की पहली तिमाही के निर्यात से ही 18 परसेंट अधिक था। नेक्स्ट देखते हैं विश्व निवेश रिपोर्ट 2021। तो ये 21 जून 2021 को अंकटाड यानी United Nations Conference on Trade and Development द्वारा इकतीसवें संस्करण के रूप में वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2021 जारी की गई। इसकी जो थीम है, इसका जो मुख्य विषय है वो है इन्वेस्टिंग इन सस्टेनेबल रिकवरी। वर्ष 2020 में शीर्ष प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई अंतर प्रवाह, एफडीआई को प्राप्त करने वाले देश, इसी तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इस रिपोर्ट के अनुसार 2020 में सबसे ज़्यादा एफडीआई इनफ्लो कहाँ पर हुआ है? यूएसए में, दूसरे नंबर पे चाइना, तीसरे नंबर पे हांगकांग। यहाँ पर भारत पाँचवें नंबर पे है, जो आपको याद रखना है मुख्य रूप से। और वर्ष 2019 की बात करें यानी इसके एक साल पहले, तो भारत जो है आठवें स्थान पे था, अब पाँचवें स्थान पर आ गया है। तो ये भी जो है एक प्रगति है। अब शीर्ष एफडीआई बहिर्प्रवाह यानी जिन देशों ने अपने यहाँ से एफडीआई बाहर भेजा है, दूसरे देशों में निवेश किया है, तो उसमें भी जो है सबसे ऊपर कौन है? चाइना है। और इनफ्लो में कौन था? यूएसए था। आउटफ्लो में चाइना है, दूसरे नंबर पे लग्जमबर्ग, फिर जापान, हांगकांग और यूएसए है। नेक्स्ट देखते हैं, India's best companies to work for 2021, काम करने के लिहाज से भारत की बेस्ट कंपनीज कौन सी हैं? तो शीर्ष पाँच कंपनियां यहाँ पर दी हैं, आपको केवल पहली याद रखनी है, इतना सफिशिएंट EXAM के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो D H L Express India Limited, ये परिवहन क्षेत्र से संबंधित है, जो शीर्ष पाँच कंपनियों में शामिल है। बाकी की भी लिस्ट दी है जिसका EXAM के दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्व नहीं है। आगे बढ़ते हैं, विकास और वैश्वीकरण तथ्य और आंकड़े 2021, ये एक अंकटाड की रिपोर्ट है जिसको हम इंग्लिश में कहेंगे development and globalisation fact and figure 2021, UNCTAD द्वारा जारी की गई है 10 जून को। इसके अनुसार जो एस I D S देश हैं इनमें 2021 में जीडीपी उत्पादन में 9% की अनुमानित गिरावट दर्ज की गई है, जो कि अन्य विकासशील देशों में 3.3% की गिरावट की तुलना में काफ़ी अधिक है। कई एस I D S देशों ने मजबूत सेवा अर्थव्यवस्थाओं यानी सर्विस इकोनॉमीज का निर्माण किया है। सेवा क्षेत्र ने 2019 में सिड्स के सकल घरेलू उत्पाद का 70% से अधिक योगदान दिया, जबकि 2005 में ये 66% था। और टोबैगो और सेशल्स आदि प्रमुख एस I D S देश हैं। आगे बढ़ते हैं, वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट जून 2021 की है। वाशिंगटन डीसी स्थित विश्व बैंक समूह के द्वारा ये जारी की जाती है। ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट्स कहते हैं इंग्लिश में। इस रिपोर्ट के अनुसार जो वर्ल्ड इकोनॉमी है वो 2021 में 5.6% का इसमें ग्रोथ होने की उम्मीद है। 2020 की अगर स्थिति देखें वर्ल्ड इकोनॉमी की तो ये इसकी विकास दर निगेटिव हो गई थी, माइनस तीन दशमलव पाँच परसेंट। और 2022 में अगर जो है वैश्विक अर्थव्यवस्था को देखें तो इसका अनुमान जो है 4.3% का लगाया गया है। 2021 में भारत की विकास दर 8.3% रहने का अनुमान है और जिसके 2022 में 7.5% रहने का अनुमान लगाया गया है। तो इंडिया वाला ज़रूर याद रखिए, ये आपसे पूछा जा सकता है इस रिपोर्ट के अनुसार। और 2020 में भारत की वृद्धि दर निगेटिव थी, माइनस सेवन पॉइंट थ्री परसेंट। आगे बढ़ते हैं, India wind India energy market outlook 2025, तो ये भी जो है रिन्यूएबल एनर्जी से संबंधित एक रिपोर्ट है।
और ये वैश्विक ऊर्जा परिषद तथा मेक इंटेलिजेंस ने संयुक्त रूप से जारी की है। इस रिपोर्ट में भारत सरकार के कार्बन उन्मूलन कार्यक्रम और जलवायु परिवर्तन हेतु लक्ष्यों को प्राप्त करने में पवन ऊर्जा यानी विंड एनर्जी को महत्वपूर्ण बताया गया है। रिपोर्ट के अनुसार भारत जो है 2025 तक 20 गीगावाट जो है विंड एनर्जी या पवन क्षमता स्थापित कर लेगा। फरवरी 2021 तक की अगर बात करें तो भारत की कुल स्थापित पवन ऊर्जा क्षमता अड़तीस दशमलव छः तीन गीगावाट थी। भारत, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका और जर्मनी के बाद चौथा उच्चतम पवन ऊर्जा उत्पादक देश कौन है? भारत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। न्यूनतम वैश्विक कारपोरेट दर, जो कारपोरेट कंपनी पे टैक्स लगता है उसके संबंध में है, तो 5 जून 2021 को जी सेवन समूह के देशों ने बहुराष्ट्रीय कंपनियों पर कर लगाने का एक ऐतिहासिक समझौता किया है। जी सेवन समूह में America, Britain, Germany, France, Canada, Italy, Japan जैसी उन्नत अर्थव्यवस्थाएँ हैं। ऐतिहासिक कर समझौते के अनुसार वैश्विक स्तर पर यानी ग्लोबल लेवल पर न्यूनतम यानी जो मिनिमम कारपोरेट टैक्स लगाया जाएगा वो कम से कम पंद्रह प्रतिशत होगा। और मुख्य रूप से आपको यही याद रखना है कि मिनिमम कितना डिसाइड किया गया है, पंद्रह प्रतिशत। आगे बढ़ते हैं। जीआई प्रमाणित जलगांव केले का निर्यात, तो जलगांव कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। जून 2021 में फाइबर और खनिज समृद्ध जीआई प्रमाणित जलगांव केले की एक खेप दुबई को निर्यात की गई है। जलगांव केले का उत्पादन प्रमुख रूप से महाराष्ट्र के जलगांव जिले के तंदलवाड़ी गांव में होता है। जीआई टैग प्रमाणित कृषि उपज के निर्यात को बढ़ावा देने की दिशा में ये एक बड़ा कदम है। निसर्गरजा कृषि विज्ञान केंद्र जलगांव के तहत पंजीकृत जलगांव केले को 2016 में जीआई सर्टिफिकेट मिला था। नेक्स्ट देखते हैं। राष्ट्रीय आय का अनंतिम अनुमान जो 2021 के लिए जारी किया गया है, 31 मई 2021 को राष्ट्रीय आय का अनंतिम अनुमान जारी हुआ था और 2021 के दौरान जीडीपी की जो वृद्धि दर है वो सात दशमलव तीन प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया गया है, जबकि 19-20 में ये चार प्रतिशत थी। आगे बढ़ते हैं। इसी के साथ ही राजकोषीय घाटे का भी अनुमान रिवाइज किया गया है 2021 का। तो 31 मई 2021 को केंद्र सरकार के द्वारा राजस्व व्यय के 2021 के आंकड़े जारी किए गए हैं। इसके अनुसार वित्तीय वर्ष 2021 में राजकोषीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद यानी जीडीपी का कितना है? 9.3 परसेंट। ये आपको याद रखना है, most important exam point of view से। इससे पहले जब वित्त मंत्रालय ने अपना संशोधित बजट अनुमान जारी किया था बजट के बाद, तो वो 9.5 परसेंट रहा, तो इस ये घटकर जो है वित्तीय घाटा 9.3 परसेंट अब हो गया है।
और वित्त वर्ष के अंत में राजस्व घाटा, यहाँ पर राजस्व घाटे की बात हो रही है, 7.42 प्रतिशत था। आगे बढ़ते हैं। ओईसीडी इकोनॉमिक आउटलुक के अनुमान जारी हुए 31 मई को। तो ओईसीडी क्या है? आर्थिक सहयोग और विकास संगठन। भारत के लिए जो अनुमान जारी किया गया है वो क्या है कि मार्च में जो अनुमान जारी किया गया था 12.6 प्रतिशत का, उससे घटाकर जो है अब 2021 के लिए भारत की विकास दर कितनी आकलित की गई है? 9.9 परसेंट। ओईसीडी के अनुसार वर्ष 2021 में भारत सबसे तेजी से बढ़ने वाली जी ट्वेंटी अर्थव्यवस्था वाला देश होगा। आगे बढ़ते हैं। भारत संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता हुआ है। इस समझौते का उद्देश्य द्विपक्षीय व्यापार और निवेश को बढ़ाना है। 23 और 24 सितंबर 2021 को सीईपीए चर्चा का पहला चरण संपन्न हुआ था। इस औपचारिक समझौते पर हस्ताक्षर कब हुए थे? कब होंगे? मार्च 2022 में किए जाएंगे। अभी ये जो है केवल एक रूपरेखा तैयार की गई है। नया रणनीतिक आर्थिक समझौता के हस्ताक्षर के पाँच वर्ष के बाद द्विपक्षीय व्यापार को 100 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक पहुंचाने का अनुमान है। तो जो आपसे पूछा जा सकता है, जबकि सेवाओं में व्यापार को 15 बिलियन अमेरिकी डॉलर तक विस्तारित करने का अनुमान है। अब यहाँ पर जो सबसे महत्वपूर्ण फैक्ट है वो आपको ये याद रखना है कि यूएई भारत का तीसरा सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार है वर्तमान में। पहला कौन है? आज की अगर स्थिति देखी जाए, चाइना, दूसरे नंबर पे यूएसए और तीसरे नंबर पे यूएई है। यूएई भारत का आठवां सबसे बड़ा निवेशक भी है, जो भारत में सबसे ज़्यादा इन्वेस्ट करता है। आगे बढ़ते हैं। अट्ठारहवां भारत अमेरिका आर्थिक शिखर सम्मेलन 2021 कहाँ पर यह आयोजित हुआ? तो ये जो है वर्चुअली आयोजित हुआ। और इस सम्मेलन का विषय या थीम क्या थी? Bouncing back resilient recovery path post COVID nineteen. इसका आयोजन Indo American chambers of commerce के द्वारा किया गया था। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस शिखर सम्मेलन में भाग लिया था। आगे बढ़ते हैं। ब्रिक्स संपर्क समूह की बैठक 2021 की कब आयोजित हुई? 12 से 14 जुलाई 2021 के मध्य जो है आयोजित हुई और इसकी आयोजन जो है वर्चुअली किया गया। भारत वर्ष 2021 के लिए ब्रिक्स यानी जो ब्रिक्स कंट्रीज हैं, ब्राज़ील, रूस, भारत, चीन और दक्षिण अमेरिका का अध्यक्ष भी है। ब्रिक्स के विभिन्न समूहों में आर्थिक एवं व्यापार मुद्दों पर संपर्क समूह आर्थिक तथा व्यापार मुद्दों के लिए उत्तरदायी है। वाणिज्य विभाग ब्रिक्स CGETI के लिए राष्ट्रीय समन्वयक का कार्य करता है। अगला जो है पॉइंट हम देखेंगे, आर्थिक सहयोग के लिए भारत इटली संयुक्त आयोग की इक्कीसवीं बैठक का आयोजन हुआ। कब हुआ? 9 जुलाई 2021 को वर्चुअल माध्यम से हुआ। केंद्रीय वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल और इटली के विदेश मामलों एवं अंतर अंतर्राष्ट्रीय सहयोग मंत्री लुइडी डी माओनो के रूप में बीच में ये बैठक हुई थी। बैठक में दोनों पक्षों ने आर्थिक विकास और रोजगार सृजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले खाद्य प्रसंस्करण, कपड़ा, चमड़ा, रेलवे, स्टार्टअप और लघु मध्यम उद्यमों को बढ़ावा देने के क्षेत्र में द्विपक्षीय व्यापार और निवेश के आर्थिक सहयोग पर व्यापक चर्चा की। नेक्स्ट देखते हैं, भारत संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद में चुना गया। तो ये बहुत ही वेल नोन न्यूज़ है जो आप लोग जानते होंगे। 7 जून 2021 को भारत को संयुक्त राष्ट्र आर्थिक एवं सामाजिक परिषद यानी U N E C O S O C के सदस्य के रूप में चुना गया। इसमें भारत का कार्यकाल 2022 से 2024 तक होगा। भारत को अफगानिस्तान, कजाकिस्तान और ओमान के साथ एशिया प्रशांत राज्यों की श्रेणी में चुना गया है। इसके अलावा अफ्रीकी देशों से आइवरी कोस्ट, इस्तावनी, मॉरिशस, ट्यूनीशिया, तंजानिया को और पूर्वी यूरोपीय देशों से क्रोएशिया और चेक रिपब्लिक और लैटिन अमेरिकी और कैरेबियाई देशों से बेलीज, चिली और पेरू को चुना गया है। आगे बढ़ते हैं, आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक 2021 का 4 मार्च 2021 को जारी किया गया था। कौन जारी करता है इसका? American think tank the Heritage Foundation के द्वारा ये जारी किया गया है। इस सूचकांक में सिंगापुर को जो है फर्स्ट प्लेस या शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ है, उसके बाद न्यूजीलैंड, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया का सेकंड और थर्ड पोजीशन है। बस इतना ही यहाँ महत्वपूर्ण है। इस सूचकांक में सबसे जो है जो नीचे रहा, सबसे निचले पावदान पर रहा, वो है नॉर्थ कोरिया। भारत की स्थिति की बात करें तो भारत को इसमें 121वां स्थान प्राप्त हुआ है, जबकि भारत जो है पिछले वर्ष जो है इसमें 120वें स्थान पर था। आगे बढ़ते हैं, बिना लाइसेंस के जून 2022 तक आलू के आयात को मंजूरी किस देश के साथ दी गई है? बस यही महत्वपूर्ण है। तो 29 जून 2021 को केंद्र सरकार ने भूटान से जून 2022 तक बिना किसी लाइसेंस के आलू के आयात को मंजूरी दे दी है। इससे घरेलू आपूर्ति को बढ़ाने में मदद मिलेगी। इससे पूर्व केवल इकतीस जनवरी 2021 तक ये परमिशन दी गई थी। आलू का जो आयात है ये प्रतिबंधित श्रेणी में आता है, इसीलिए स्पेशली जो है इसको लाइसेंस की आवश्यकता होती है।
नेक्स्ट देखते हैं हम पॉइंट अपना, भारत का पहला कृषि निर्यात सुविधा केंद्र। तो 15 मई 2021 को Maharashtra chamber of commerce industries and agriculture ने राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण बैंक यानी नाबार्ड के सहयोग से भारत का पहला कृषि निर्यात सुविधा केंद्र लॉन्च किया है। तो पहला है इसलिए बहुत महत्वपूर्ण है। कहाँ पर लॉन्च हुआ है ये आपको याद रखना है, पुणे में लॉन्च हुआ है, पुणे में स्थापित हुआ है। नाबार्ड के अध्यक्ष डॉक्टर जी आर चिंताला ने एम सी सी आई ए द्वारा आयोजित एक वर्चुअल कार्यक्रम में इस केंद्र का उद्घाटन किया है। तो दोस्तों प्रयास रहा कि जो है पिछले छः महीने में जितना भी महत्वपूर्ण आर्थिक घटनाक्रम राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय था उसको इस वीडियो में, इस लेक्चर में समेटा जाए और जो पॉइंट मैंने हाईलाइट करके आपको बताए हैं आपको बस विशेष रूप से उन्हीं पर ध्यान देना है। बहुत ज़्यादा आंकड़ों में उलझने की आवश्यकता नहीं है। वीडियो को अगर आप दो से तीन बार अगर रिपीट करके देख लेते हैं तो निश्चित रूप से आपको काफ़ी कुछ इसमें याद हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।